ये कितना बेवकूफ दिख रहा है।
जानवरों की इंसल्ट मत करो, कुत्ते क्यूट होते हैं।
और क्या दिख रहा है?
गूफ बॉल की जैसे।
हमें आदमी होने का एक तो फायदा है, कम से कम हमारे साथ सेक्सुअल हैरेसमेंट तो नहीं होता।
ये कौन कह रहा है? बहुत सारे मर्द भी सेक्सुअली हरास्ड होते हैं।
ये क्या बोल रही हो तुम?
इतने सरप्राइज क्यों हो रहे हो? सोचो कि उसके हाथ मेरे शोल्डर्स को टच कर रहे हैं, मैं तो उसके हाथ तोड़ दूं। मिस मिन ने तो हम सबकी तरफदारी की है।
सही कहा।
हाँ।
जब कोई लड़की शॉर्ट स्कर्ट पहनती थी या थोड़ा नेकलाइन ऊपर रखती थी, तब भी वो उसे घूरता रहता था और गंदी जोक्स मारता था।
हाँ, समर में तो यही सब कुछ होता है। इसकी उम्मीद नहीं थी।
हमारे यहाँ की फीमेल एम्प्लॉइज इतनी भी खूबसूरत नहीं है।
वो कौन है?
वाओ!
मी बहुत खूबसूरत लग रही हो, प्यारी लग रही हो। हाँ।
ध्यान से सुनिए सब लोग, आज के बाद बी एजाइल में आप लोग जैसे चाहे वैसे कपड़े पहन सकते हैं।
यहाँ पर अगर किसी के साथ भी कुछ गलत हुआ तो वो खुद के लिए आवाज उठाएगा।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
हाँ, लगता है मैंने शो का बेस्ट पार्ट मिस कर दिया। मुझे पहले से सब कुछ बताना, तुमने उस कुत्ते को कैसे मारा?
अरे यहाँ पर इस तरह की बातें मत किया करो।
हाँ बिल्कुल, मैं समझ गई। डिसअपियर्ड एमी।
क्या? कौन डिसअपियर्ड?
डिसअपियर्ड एमी तुम्हारे तो साथी है ना?
क्या? कौन मेरे साथी? मुझे तो कोई आइडिया नहीं है।
इसी नाम की तो एक ऑनलाइन आईडी वायरल हुई है। उसी ने ग्वांगझोउ के सेक्सुअल हरासमेंट केसेस को वायरल किया, और जो चेंग किरांग ने तुम्हारे साथ किया वो भी।
पीआर डिपार्टमेंट क्यों नहीं कुछ करती? एमी गायब हो चुकी है, ये आर्टिकल वायरल हुआ है और आपको पता भी नहीं।
मिस्टर चेंग, अब इसका कोई मतलब नहीं। आर्टिकल रात को ही पोस्ट हुआ है, कोई काम पे नहीं था। सुबह से ये आर्टिकल वायरल हो चुका है।
अब मुझे ये मत बताओ, तुम्हारे पास 1 घंटा है, इसका क्या करना है देख लो, नहीं तो गेट आउट।
जी सर, मैं कुछ करता हूँ।
और तुम जाके ये अनाउंसमेंट कर दो कि हमने डिंग इशिंग को फायर कर दिया है। जाकर सब लोगों को बताओ वो बी अजाइल के लिए काम करता है, गंचाओ के लिए नहीं। महिलाओं के अधिकार के लिए गंचाओ हमेशा सपोर्ट करता है, लेकिन वो कायदे के दायरे में होना चाहिए।
जी, मैं अभी करती हूँ।
एमी गायब हो चुकी है। मीन हुई, तुम अपने पेशेंस खो चुकी हो।
मिस्टर चेंग, कॉफी आपके टेबल पे रखी है। Hello miss मिन।
अब आपको मुझसे क्या चाहिए?
जब डिंग इचिंग का मिसबिहेवियर एक्सपोज हुआ तो तुम्हें ऐसा लगता है कि 5 साल पुराना बदला मुझसे ले पाओगी?
मैंने इस बारे में सोचा तक नहीं, लेकिन आपके चेहरे पर दिख रहा है कि कुछ हुआ है। डर गए हो?
मुझे किस बात का डर? तुमने वो आर्टिकल ऑनलाइन पोस्ट करने के लिए डिफरेंट आईडी यूज किया और इसका तुम्हें कोई भी फायदा नहीं हुआ। इसके अलावा मैं तुम पर बदनामी का इल्जाम लगा सकता हूं।
मैंने कोई आर्टिकल पोस्ट नहीं किया और तुम तो इस बारे में बहुत अच्छे से जानते हो।
मिन हुई, ये तुम नहीं कर सकती। तुमने जो किया है उसके लिए तुम शर्मिंदा नहीं हो।
जो सोचना है सोच लो। तुमने बहुतों के साथ गलत किया है और मुझे यकीन है इन सबको बदला लेना होगा।
सही, बहुत सारे लोग मुझसे बदला लेना चाहते हैं। ऐसे और भी लोग हैं जो चबाने से ज्यादा काटते हैं। जिंग इशिंग के पास एक कुत्ता है और वो उसे हर जगह लेके जाती है और वो उसे हमारे बेड पे भी सोने देती है। लेकिन मुझे उस कुत्ते के साथ बेड शेयर करने में बहुत गुस्सा आता है। उसे पता है मुझे अच्छा नहीं लगता, उसकी मुझे हमेशा घिन आती है। एक बार मेरा और जिंग इशिंग का झगड़ा हुआ था, वो मेरी तरफ दौड़ा और मुझे काट लिया। यहां
तुम कहना क्या चाहते हो? अगर यही बकवास करनी है तो मैं जाती हूँ।
पेशेंस रखो, मेरा अभी तक खत्म नहीं हुआ है। एक दिन जिंग इशिंग बाहर गई थी और उसने कहा मैं उस कुत्ते को घुमा के लाऊं जिसने मुझे काटा था। तो मैं उसे पार्क में लेके गया। मुझे पता था उस पार्क में एक काला पिटबुल आता है जो बहुत गुस्सेल था। वहां पहुंचते ही दोनों में झगड़ा शुरू हुआ। मैंने पिटबुल को उसे सौंप दिया और उसने उसकी गर्दन मरोड़ दी। यहां पर सबसे महत्वपूर्ण भाग पर उस कुत्ते की दर्दनाक मौत हो गई।
ये कहानी मुझे क्यों सुना रहे हो?
कुछ नहीं, मैं बस ये बताना चाहता हूं, जिस कुत्ते से मैं नफरत करता था उसके साथ क्या हुआ।
धमका रहे हो?
चाहो तो तुम समझ सकती हो मिन होए। और एक बात, कोई भी कदम उठाने से पहले उसकी कीमत के बारे में सोचो। सोचो कि क्या तुम उसकी कीमत चुका पाओगी।
चिंकिरांग, शायद तुम सही कह रहे हो। हमें कुछ करने से पहले उसके कीमत के बारे में सोचना चाहिए और अभी उस सब की भरपाई तुम करोगे।